Hey guys, this is Sonam Singh and you are watching Shiyama Astrology और हम आज बात करेंगे मिथुन राशी के 2020 का राशी फर्ण and वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब को a very happy new year आप सब लोग खुब खुश रहो, मस्त रहो and yes, जो मेरे prediction होते हैं वो चंदर राशी पी based होते हैं अगर आपका लगन भी मिथुन है तो मेरे predictions आप पर applicable होंगे around 70-80% So guys, let's start सबसे पहली बात, 2020 में जो लोग भी single है और if you are ready to go in a relationship या फिर आप love affair में हो, शादी तक बात पहुचाना चाहते हो या फिर आप bachelor हो और mommy, papa आपके लिए कोई life partner ढून रहे हैं तो 2020 में ये सारी चीजे जो है solve हो सकती है आपके wish fulfill हो सकती है क्योंकि 2020 बहुत important साल है regarding marriage जो लोग भी शादी करना चाहते हो उनके लिए बहुत important है So mark my words आप मेरी चीजों को ध्यान रखिए जब भी आपको कोई life partner मिलेगा या आप relationship में जाओगे आप मेरी वीडियो पे वापस आओगे and you will comment that I was true So open your heart share your feelings जिनको भी आप पसंद करते हो उनके साथ अपनी feelings share कीजिए अपने relationship में आगे बढ़िए अब बात कर लेते हैं शनी की हालाकि मैंने शनी का transit की एक वीडियो बनाई है उसमें मैंने मिथुन आशी के लिए बताया है बट मैं यहां ब्रीफ में बता देती हूँ कि जब 24 जनरी के बाद जब शनी आपके अश्टम भाव में चले जाएंगे और जिनकी चंदर राशी मिथुन है तो उनके लिए ढ़िया जो है वो स्टार्ट हो जाएगी बट फिर भी यह इतना नेगेटिव नहीं रहेगा क्योंकि शनी जो है वो अपने ही गर में जाएगे बट थोड़ी बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन आगी चैलेंजिंग सिचुएशन कहाँ पे रिलेटे टो यूर वर्क रिलेटे टो यूर करियर आपको ऐसा फिल होगा आपके वर्क प्लेस पे आपके करियर में कि आप जहां पे भी काम कर रहे हो आपको स्टग्ड फिल होगा एक स्टेक्नन पोजिशन रहेगी आपको लगेगा कि आपकी growth नहीं होरी, promotion नहीं होरा, increment नहीं होरा, आपको ऐसा भी feel होगा कि मैंने यहाँ पे बहुत काम किया, आपको वैसा return नहीं मिल रहा है, तो you will feel like quitting your job, तो एक चीज यह, 30 March से लेके 30 June और 20 November के बाद और December, इन टाइम पे आप प्लीज जॉब मत छोड़ेगा, otherwise इन महीनों को छोड़के, अगर आप जॉब छोड़ने की सोच रहे हो, तो आप छोड़ सकते हो, and yes, 2020, it is very good for students, students के लिए बहुत अच्छा है, जो लोग भी बाहर जाक के पढ़ना चाहते है, उनके लिए बहुत अच्छा है, higher education के लिए अच्छा है, competitive exams के लिए अच्छा है, और क्यूंकि साल के स्टार्टिंग में मंगल आपके 6th house में रहेंगे, तो साल के स्टार्टिंग से ही आपको फील होगा कि आप फिटनेस की तरफ ध्यान दीजिए, आपके रुटीन activities में आप और जादा involved हो जाओगे, आपके अंदर इनरजी आएगी, और 2020 उन लोगों के लिए खासकर अच्छा है, जो लोग अपना नया business खुलना चाहते है, new startup खुलना चाहते है, business partnership भून रहे हैं investment के लिए, so it is very good for business, but एक advice यह कि आप एक बहुत बड़ risk लेने की ना सोचे, 2020 में, क्योंकि Saturn आपके 8th house में चल रहे हैं, तो जब Saturn 8th house में चलते हैं, especially चंदर राशी से, तो वो challenges देते हैं, obstructions देते हैं, और hindrance देते हैं, so overall 2020 बहुत अच्छा है, marriage के लिए अच्छा है, love affairs के लिए अच्छा है, partnership के लिए अच्छा है, students के लिए अ education के लिए अच्छा है, competitive exams के लिए अच्छा है, बाहर जाने के लिए अच्छा है, गूमने फिरने के लिए अच्छा है, but yes, जो लोग भी job में है, work place पे है, तो वहाँ पे उनको colleagues के साथ relationship ध्यान अच्छा है, अपने seniors के साथ relationship अच्छा maintain करने की ज़रूरत है, but 2020 में एक ची and you want to change it, तो कहते न, आप अंदर के अपनी सारी energy एकत्रित करके, अपने willpower, determination, force के साथ, आप चुछ सिच्छा है, उसको change करने के कोशिश करोगे, may be related to your job, आप job के quit करो, हाँ, बहुत जादा patience की ज़रूरत है, बहुत जादा धहरी और सबर की ज़रूरत है, जॉब तभी छ थ्यान रखने की बहुत ज़रूरत है, especially stomach related, और stomach के नीचे वाले portion को related, अपने health का ज़रूर ध्यान रखिए, so guys, ये था मित्वन राशी का, राशी फग 2020 का, I hope आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको पसंद आया तो, please subscribe my channel and like my videos, thank you for listening, bye bye